Hello friends, welcome to the your YouTube channel Apex Career Classes, and now we are going to discuss a topic article. और सबको पता होगा एक ARTICLE टॉपिक आता है आपका, बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक होता है और लगभग सारे ही एग्जाम्स में इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपके आते हैं और इम्पोर्टेंट टॉपिक होता है आपका। तो इस पर हम डिस्कस करेंगे कि इससे आने वाले क्वेश्चंस किस प्रकार से एग्जाम में पूछे जाते हैं और इससे रिलेटेड क्या-क्या चीज़ें होती हैं जो एग्जाम में आती हैं। तो we start now, let's begin. ARTICLE को, ARTICLE को हिंदी में कहा जाता है उपपद। अब ये है क्या और ये किस तरह से क्वेश्चंस आते हैं, तो let's see. I have a car, this is the question. अब पहला क्वेश्चन जो वो पूछते हैं वो ये पूछते हैं कि what is a, and you can say sir ARTICLE, ये तो ARTICLE है, लेकिन ARTICLE ऑप्शन में ही नहीं होगा। तब तो आप दो ऑप्शन याद रखिएगा, अगर ARTICLE उस कंडीशन में ना हो तो ARTICLE नहीं होने पर आप देखिएगा या तो वहाँ लिखा होगा एडजेक्टिव या लिखा होगा determiner. Basically ARTICLE is the part of determiner, right. तो पहला क्वेश्चन जो बनता है वो ये बनता है कि आई हैव अ कार। अब what is the part of speech of this a, then what it is ARTICLE. If ARTICLE is not given in the options that would be adjective और डिटरमाइनर्स। एक से ज्यादा आपको कभी ऑप्शंस दिए नहीं जाएँगे, राइट। अब देखते हैं अब ARTICLE क्या होता है भाई, ये मैंने आपको बताया। अब ये इसके प्रकार देखिए, एक होता है इनडेफिनेट ARTICLE और एक होता है डेफिनेट ARTICLE। आपका एक ARTICLE इंडेफिनेट ARTICLE और एक आपका definite ARTICLE। Definite ARTICLE is for a और an, and definite ARTICLE is for the. तो here is a और an and here is the. Then it's a question, I here is the man Whom the police is, here is the man whom the police is seeking. Now what is the status of the in this sentence? तो क्वेश्चन पूछा गया था क्या ये कंजक्शन है, क्या ये नाउन है, क्या ये डेफिनेट आर्टिकल है। तो आप कह सकते हैं द जो है यहाँ पर वो कौन सा आर्टिकल है, वो डेफिनेट आर्टिकल है। ये बहुत सिंपल से क्वेश्चंस हैं जो बेसिकली कभी कभार एग्जाम्स में पूछ लिए जाते हैं। यूपी टेट में तो एक बार पूछा भी जा चुका है। अब हम डिस्कस करते हैं इससे आगे। तो ए या एन जो है आपका वो हो जाएगा इनडेफिनेट आर्टिकल और द जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका डेफिनेट आर्टिकल। अब कई लोग इसे दा के स्थान पे दी भी पढ़ते हैं, तो वो थोड़ा अलग है, प्रोनाउंसिएशन का है। अगर ये वॉवेल से पहले होता है तो इसे दी प्रोनाउंस किया जाता है, अगर कॉन्सोनेंट से पहले होता है तो दा प्रोनाउंस किया जाता है। तो it can be pronounced as the as well as the. Now we start with indefinite article जो होते हैं ए और एन। अब ए और एन का यूज कहाँ किया जाएगा, उसका यूज क्या है, ए कहाँ यूज होगा और एन कहाँ यूज होगा। मेरे ख्याल से सभी लोग पढ़ते हुए आए हैं। ए कॉन्सोनेंट्स के साथ और एन वॉवेल्स के साथ। ए का यूज कॉन्सोनेंट, कॉन्सोनेंट्स क्या होते हैं कि जो ए ई आई ओ यू को छोड़कर होते हैं अल्फाबेट्स, वो होते हैं आपके कॉन्सोनेंट्स, और जो ए ई आई ओ यू होते हैं वो होते हैं वॉवेल। बेसिकली आपको ऐसे ही पढ़ाया जाता है। तो वॉवेल और consonant, A E I O U, और जो बचे हुए हैं वो आपके हो गए कॉन्सोनेंट। लेकिन इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन और आता है एग्जाम में, आया हुआ क्वेश्चन है, SUPER TET का क्वेश्चन था कि इंग्लिश में वॉवेल और कॉन्सोनेंट के साउंड्स कितने होते हैं।
क्वेश्चन दोबारा सुनिएगा। इंग्लिश में वॉवेल और कॉन्सोनेंट्स के साउंड कितने होते हैं? ध्यान रखिएगा, टोटल अल्फाबेट्स की संख्या 26 है, जिसमें से 5 are vowel and rest are consonant. लेकिन now we are talking about sounds, we are talking about के उनके साउंड्स कितने होते हैं। तो ध्यान रखिएगा ये क्वेश्चन, वॉवेल के साउंड्स जो होते हैं वो 20 होते हैं और कॉन्सोनेंट्स के जो साउंड्स होते हैं वो 24 होते हैं और टोटल जो साउंड होते हैं वो 44 होते हैं, जिनमें से 20 वॉवेल्स के, 24 कॉन्सोनेंट्स के। और अगर आपसे पूछा जाए कि टोटल साउंड्स कितने हैं इंग्लिश में, अल्फाबेट तो आप सबको पता है कि 26 होते हैं, लेकिन साउंड्स जो होते हैं वो आपके 20 एंड 24 इक्वल टू 44 होते हैं, राइट। तो इस क्वेश्चंस का आप ध्यान रखेंगे। दोबारा आते हैं कि ए और एन का प्रयोग वॉवेल और कॉन्सोनेंट के अनुसार करते हैं हम लोग, लेकिन now I give you a trick, बहुत सिंपल सी ट्रिक है। आप सब लोगों ने हिंदी वर्णमाला पढ़ी होगी, सभी लोगों को पता है हिंदी वर्णमाला क्या होती है, आ से लेके ज्ञा तक। तो अगर आ से लेकर अंग तक और का से लेके ज्ञा तक, इन दोनों का हमें ध्यान रखना है। और ध्यान रखिएगा, सबसे सिंपल और सबसे इफेक्टिव ट्रिक है, आपको इस ट्रिक का कहीं भी वायलेशन नहीं मिलेगा। अब आपको बस केवल यह देखना है कि जिससे पहले हम ए या एन लगा रहे हैं वह आ से अंग में आ रहा है या क्या से ज्ञा में आ रहा है। देखते हैं, जैसे मैंने लिखा एप्पल, एप्पल ए से स्टार्ट हो रहा है, वो आ से अंग के मध्य आएगा, इसलिए मैं यहां पर लगाऊंगा N, an apple. Apple A आ रहा था, मैंने लिखा डैश बॉय, बा, तो आ से अंग में वो आता है या का से ज्ञा में आता है? का से ज्ञा में आता है, तो मैंने यहाँ लगा दिया ए। अब आप अपने दिमाग में जो भी वर्ड्स आए जिनसे पहले आप ए I N लगाना चाहते हैं उन्हें आप सोच लीजिए और यहाँ पर हम उसका यूज कर सकते हैं। बस ध्यान रखिएगा कि ए और एन का प्रयोग, ए और एन का प्रयोग सिंगुलर काउंटेबल नाउन से पूर्व ही किया जा सकता है। देखिए नाउन कैसा होना चाहिए? Noun must be singular as well as countable. Noun singular भी होना चाहिए और काउंटेबल भी होना चाहिए। और वहाँ पर हम किसका यूज करेंगे? ए और एन का। और ए और एन का यूज कैसे किया जाएगा? जैसा मैंने आपको बताया, आ से अंग में अगर आ रहा है पहला अक्षर तो वो आएगा एन में, और का से ज्ञा में आ रहा है तो आएगा ए में। अब कुछ एग्जाम्पल्स के हेल्प से हम इसे समझने की कोशिश करते हैं। बस इस ट्रिक का यूज करने के लिए आपको प्रोनाउंसिएशन का पता होना चाहिए। अगर आपको प्रोनाउंसिएशन नहीं पता है तो आप इसमें मिस्टेक कर सकते हैं। Like I wrote university on white board and here I wrote honest man. Now university, it starts with U, but हम इससे पहले ए लगाएँगे या एन लगाएँगे, ये कैसे डिसाइड करेंगे? यूनिवर्सिटी सबसे पहला अक्षर यू है इंग्लिश में, लेकिन हमें इंग्लिश में नहीं देखना, हमें देखना है इसे हिंदी के अल्फाबेट से। यूनिवर्सिटी पहला अक्षर है या, और अगर या आ रहा है तो बस आपको ये देखना है क्या वो क्या से, क्या वो का से ज्ञा में आ रहा है, क्या वो आ से अंग में आ रहा है। तो आप देख सकते हैं यूनिवर्सिटी, आप चाहें तो लिख भी सकते हैं यूनिवर्सिटी, तो यू यानी कि या। अतः हम यहाँ क्या लगाएँगे? हम यहाँ पर लगाएँगे ए। दोबारा देख लीजिए, आ से अगर अंग होगा तो आएगा एन, और का से ज्ञा होगा तो आएगा A. Honest man, honest O, तो ओ इसलिए यहाँ पर क्या आएगा? एन आएगा। और देख सकते हैं आप, मैंने यहाँ लिखा आवर और यहाँ लिखा हाउस।
इसका प्रोनाउंसिएशन आवर होता है, आ, तो ये आ से अंग में जाएगा, इसलिए यहाँ पर एन आएगा। और हाउस, हाउस का पहला अल्फाबेट जो है वो एच है, लेकिन इसका साउंड भी यहाँ हा से है, इसलिए यहाँ पर ए आएगा, क्योंकि हा जो है वो का से ज्ञा के बीच में आता है। सेम एम एल ए, कुछ नहीं करना, केवल आपको ये देखना है कि it falls in uh to अंग कैटेगरी और का टू ज्ञा कैटेगरी, बस इतना आपको देखना है। एम एल ए, तो इसे हम देखते हैं एम, तो सबसे पहले क्या आ रहा है, ए आ रहा है, तो हम यहाँ लगाएँगे N. M B B S N लगेगा, एस एस पी एन लगेगा। अगर मैं लिखता हूँ यहाँ पर यूरोपियन मैन, तो देखिए क्या लगेगा, यूरोपियन या से स्टार्ट है, इसलिए यहाँ पर ए लगेगा। तो I hope ये आपको समझ में आ गया होगा। दोबारा मैं आपको बताता हूँ आपको यहाँ क्या करना है। आपको कुछ चीजों का ध्यान रखना है। पहले सिंगुलर और काउंटेबल नाउन, ए और एन के प्रयोग के लिए सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि इनका यूज केवल सिंगुलर काउंटेबल नाउन से पहले किया जा सकता है। दूसरा, ए और एन कैसे यूज करना है यह मैंने आपको तरीका बता दिया है। कुछ एग्जाम्पल्स वाइज अगर आप समझना चाहें तो और समझ सकते हैं। जैसे एयर, इसमें भी एच जो है वो साइलेंट होता है, इसलिए यहाँ पर हम एन यूज करते हैं। Dash one eyed man, dash orange, इसे हम पढ़ते हैं वन। वा का से ज्ञा में आता है, इसलिए हम लगाएँगे यहाँ पर ए। ऑरेंज ओ में आता है, आ से अंक के मध्य आता है, इसलिए यहाँ पर लगाएँगे हम एन। अब जो भी आपके क्वेश्चंस हों जिनमें ए और एन में आपको दिक्कत आती हो, आप इस ट्रिक का यूज कर सकते हैं और आप देखेंगे कि वो कभी भी गलत नहीं होगा। लेकिन अब कुछ लोगों को कुछ क्वेश्चंस में दिक्कत आती है विशेष रूप से। स्पेशली हम देखते हैं सर अगर हिस्टोरिकल हो या होटल हो तो इनमें क्या यूज होते हैं? तो ये ऐसे वर्ड्स हैं, इनमें हॉस्पिटल भी है, तीन चार वर्ड्स इस टाइप के हैं, हिस्टोरिकल है, होटल है, कि सर इनमें ए लगता है कि एन लगता है। मैंने कहा अगर ए लगता है तो कहेंगे कि सर कई बार हमने एन लगा हुआ देखा है, एन लगाएँगे तो आप देखेंगे कई जगह ए लगा हुआ है। इसका रीजन क्या है वो आप समझ लीजिए। पुराने टाइम में इनमें एच जो होता था वो साइलेंट होता था, तो it was not pronounced as historical, it was historical. Bharat के फर्स्ट प्रेसिडेंट डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, उन्होंने एक अपनी लाइन लिखी है, it is an historical moment we are about to witness. तो an historical moment, an historical because H was silent then, लेकिन अब इस एच को हम प्रोनाउंस करते हैं तो अब ये हिस्टोरिकल है। ऐसी पुराने समय में इसे प्रोनाउंस किया जाता था होटल, लेकिन अब इसका प्रोनाउंसिएशन होटल है। इसलिए इनसे पहले बेसिकली अभी हमें जो लगाना है वो ए लगाना है। लेकिन ये क्वेश्चंस जनरली एग्जाम्स में पूछे नहीं जाते क्योंकि ये कंट्रोवर्शियल क्वेश्चंस। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट पे हम देखते हैं इनडेफिनेट आर्टिकल्स। अब हम देखेंगे डेफिनेट आर्टिकल। डेफिनेट आर्टिकल होता है द। तो डेफिनेट क्या होता है? अब अगला टॉपिक जो आपका है वो है डेफिनेट आर्टिकल। अब इसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए थैंक यू।